तो हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम आपका हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल edumania पे, वेयर लर्निंग बिगिंस पे। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था, क्या पढ़ा था हमने, डिवाइड करना था, जो 2.3 के सारे के सारे एग्जाम्पल थे वो पढ़ लिए थे। और इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं उसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करने वाले हैं। छोटी सी वीडियो होगी, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि आपको डिवाइड करना है पी क्यू किससे, पी एक्स किससे करना है, जी एक्स से। और क्या क्या फाइंड आउट करना है जी, क्यूशेंट एंड रिमाइंडर। तो ठीक है, अब ये बा-, पहली बात तो ये बताइए कि पी एक्स और जी एक्स का क्या मतलब है। हम पहली बात तो इस पे ही समझने की कोशिश करेंगे। देखो, हमने स्टार्ट में जब चैप्टर पढ़ा था वहीं पे हमने ये बात डिस्कस कर ली थी कि पी एक्स का मतलब क्या है, polynomial ऑफ एक्स। जब P x polynomial of x है तो जी एक्स भी क्या है। आप सोचेंगे जी जोलिनोमियल ऑफ एक्स, ना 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 जोलिनोमियल नहीं, इसका मतलब क्या है, ये भी polynomial ऑफ एक्स ही है। अब देखो, मान लीजिए कि आपका नाम, जैसे मेरा नाम सुनील है, मेरे भाई का नाम अनिल है, तो मेरा नाम अनिल और सुनील हम दोनों का अलग अलग क्यों रखा थे, तो हम लड़के ही, इसी वजह से क्यों, बस सबका डिफरेंस डिफरेंस मतलब कि अलग अलग हो, एक ही नाम में कंफ्यूजन ना हो, इसी वजह से अगर हमने किसी एक polynomial को पी से रिप्रेजेंट कर दिया, पी एक्स से, तो दूसरा कोई polynomial है तो उसको भी पी एक्स से थोड़ी रिप्रेजेंट करेंगे। अब वहां पे ये तो लिखेंगे नहीं कि पी एक्स को पी एक्स से डिवाइड करें, तो किसको किससे डिवाइड करें, वो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। इसी वजह से हम पी एक्स को तो polynomial ऑफ एक्स, ये कोई एक polynomial है, ये भी polynomial ऑफ एक्स है, कोई दूसरा polynomial है, जैसे क्वेश्चन में गिवन है, ये आपको polynomial ऑफ एक्स गिवन है, ये दूसरा polynomial ऑफ एक्स गिवन है, आपको ये polynomial ऑफ एक्स इससे डिवाइड करना है। तो सबसे पहले हम आराम से डिवाइड करना सीखेंगे। कैसे था देखो, फिर वही सिस्टमेटिक तरीका क्या था कि सबसे पहले इसको लिखते हैं x की पावर थ्री। अब लिखने में क्या क्या बातें नोट करनी है, पहली बात है कि जिसकी पावर ज़्यादा है वो सबसे पहले लिखा जाएगा। तो किसकी पावर ज़्यादा है, x की पावर थ्री की, तो लिख लिया, फिर माइनस, फिर थ्री, इसे तो लिखा ही हो इस तरीके से है, three x square plus five x minus three, ठीक है। अब यहाँ पे जिससे डिवाइड करते हैं वो कहाँ लिखते हैं, यहाँ लिखते हैं। वो क्या डिवाइड करना है, एक्स स्क्वायर माइनस टू से। अब देखिए हमें क्या क्या काम करना होगा। इसके बाद का सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे पहला स्टेप तो हम इसको ऐसे लिखेंगे। इसके बाद का नेक्स्ट स्टेप क्या है कि इसकी जो सबसे ज़्यादा बड़ी पावर है ना, x की पावर थ्री, और इसकी जो बड़ी पावर है एक्स स्क्वायर, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो कितनी है वो, वो टर्म क्या है, x की पावर थ्री, और डिवाइड में क्या है, एक्स स्क्वायर। अब हमारा क्या लगेगा यहाँ पे कि जब बेस सेम होता है और नंबर डिवाइड में होते हैं तो ऊपर वाली पावर से नीचे वाली पावर माइनस होती है, मतलब कि यहाँ पे x की पावर थ्री माइनस टू हो जाएगा और तीन से दो गया कितना आया एक, एक को क्या कहेंगे हम, x। तो ये वो टर्म होगी जिससे हम मल्टीप्लाई करके यहाँ पे पहली टर्म आ गई जो क्यूशेंट की है। अब इस टर्म को क्या करते हैं, इन दोनों से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब चलाने के लिए इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले मैं इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो इससे किया तो x की पावर थ्री, अब लाइक लाइक टर्म को एक साथ लिखेंगे, यहाँ x की पावर थ्री है तो यहाँ भी हमने क्या लिखी है, x की पावर थ्री लिखी है। फिर मैं x की मल्टीप्लाई माइनस दो एक इससे करता हूँ। अब x की मल्टीप्लाई में माइनस दो से करूँगा तो दो एक्स आएगा, और x टर्म कौन से में है, इसमें तो नहीं है, किसमें है, इसमें। तो कर लीजिए यहाँ पे प्लस माइनस की मल्टीप्लीकेशन माइनस टू एक्स। फिर मैंने आपको बताया था कि हम कभी भी डिवाइड करते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम डिवाइड कर रहे हैं, मैं ट्वेंटी नाइन को सेवन से डिवाइड कर रहा हूँ तो सात चौके अट्ठाईस। यहाँ भी हमने क्या किया, ट्वेंटी नाइन से ट्वेंटी एट को माइनस ही किया, तभी तो वन आएगा, अगर ऐड करूँगा तो कुछ और आ जाएगा। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। माइनस करने से इसका साइन क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। तो ये माइनस था, ये प्लस था माइनस हो गया, माइनस था प्लस हो गया। अब ये प्लस माइनस कट गए। अब जिसकी पावर ज़्यादा सबसे पहले वही लिखा जाएगा। सबसे बड़ी पावर किसकी है, माइनस थ्री। ये तो किसी से घटा जुड़ा है ही नहीं, ऐड सब्ट्रैक्ट कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि इसकी तो लाइक टर्म आई ही नहीं थी। ठीक है, तो हमने क्या लिख लिया, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर लिख लिया। अब माइ प्लस के पाँच और प्लस के दो, सात एक्स। ये बात ही मैंने आपको कई बार बता ली है कि क्या, कि अगर हमारे कभी भी x नहीं जुड़ता घटता, मतलब x को हम ऐड सब्ट्रैक्ट नहीं करते, हमेशा क्या ऐड होता है, कोफिशिएंट। और यहाँ कितना है पाँच, यहाँ कितना है दो, कितना आ गया सात एक्स, माइनस से कितने हो गए तीन। अब देखो फिर हमारा क्या प्रोसेस है कि जो इसकी जो नीचे आया है इसकी सबसे हाईएस्ट टर्म और इसकी सबसे हाईएस्ट, मतलब इसकी सबसे हाईएस्ट पावर, उसको डिवाइड करके चेक करेंगे। तो नीचे जो सबसे हाईएस्ट पावर आई है वो कितनी है, minus three x square upon x square. X square से एक्स स्क्वायर कट गया, कितना आया माइनस थ्री। तो फिर किससे किस पे चलाते हैं हम, माइनस थ्री पे। इसकी मल्टीप्लाई दोनों के साथ करेंगे, पहले एक्स स्क्वायर के साथ करूंगा तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर आ गया, फिर माइनस टू के साथ करूंगा माइनस माइनस प्लस के सिक्स। अब मैंने लिखा कहाँ है, यह ध्यान देने की बात है, मैंने लिखा है लाइक लाइक टर्म के नीचे, जैसे कि एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर के नीचे, थ्री है तो इसके साथ और एक्स सेवन वाला एज इट इज रहेगा। अब क्या करेंगे, साइन चेंज, तो ये माइनस था प्लस हो गया, प्लस था माइनस हो गया, कट गया। क्या लिखा जाएगा पहले सात एक्स माइनस के छः माइनस के तीन माइनस के नौ। ठीक है, हमें क्या बताना था, अब हमने ये तो लिख लिया जी, ये लिख लिया है, ठीक है, सब कुछ कर लिया डिवाइड। हम कब तक डिवाइड करेंगे, हम जब तक डिवाइड करेंगे जब तक हमारे रिमाइंडर की पावर, रिमाइंडर की डिग्री या पावर, जो हाईएस्ट पावर है उसको बोलते हैं, वो इससे कम या जीरो ना आ जाए। अब यहाँ पे डिग्री कितनी है टू, यहाँ पे डिग्री कितनी है वन, तो इससे कम होगी, कम होगी तो हम यहाँ तक डिवाइड करेंगे। अब हमें बताना क्या था, हमें बताना था, हमें हमें क्या बताना था, हमें बताना था क्यूशेंट। हमें क्या बताना था, क्यूशेंट। तो क्यूशेंट हम लिखेंगे, क्यूशेंट कितना है मेरा एक्स माइनस थ्री, और हमें क्या बताना था रिमाइंडर, वो कितना आया सेवन एक्स माइनस नाइन।
बस ये चीज़ें आपको बतानी थी। क्वेश्चन में ध्यान से देखने की क्या बातें क्या है कि सबसे पहले हम इसकी जो हाईएस्ट पावर उसको इसकी हाईएस्ट पावर उससे डिवाइड करके चेक करेंगे कितने पे चलाना, फिर दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, लाइक लाइक टर्म के नीचे लिखेंगे, साइन चेंज करेंगे और इस प्रोसेस को कंटिन्यू रखेंगे। चलो यहाँ से क्लियर नहीं हुआ तो अगली वाली टर्म है वहाँ से हो जाएगा। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट इसका जो पार्ट है उसमें भी पी एक्स और जी एक्स दिया हुआ है और हमें फिर क्या फाइंड आउट करना है, फिर यही प्रोसेस सेम रहेगा। तो देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, पी एक्स और क्यू एक्स। पी एक्स दिया है एक्स की power four minus three x square plus four x plus five. यहाँ क्या है, x square plus one minus x. चलो ध्यान दीजिए, सबसे पहला काम क्या था हमारा, सबसे पहला काम ये तो इधर साफ कर लेते हैं हम। सबसे पहला काम है कि इसको हम यहाँ लिखेंगे x की power four minus three x square plus four x plus five. ठीक है, सबसे पहला काम था यहाँ लिखने का, और वो भी किस में कि सबसे बड़ी पावर पहले, फिर छोटी, फिर छोटी, फिर छोटी, फिर छोटी, एज it is चलते रहेंगे। फिर क्या लिखेंगे हम, क्यूशेंट को भी, जो डिविजर है उसको भी लिखेंगे, उसकी सबसे बड़ी पावर कितनी है, एक्स स्क्वायर। छोटी पावर क्या है, एक्स, और एक्स के आगे साइन किसका है, माइनस का, प्लस वन। अब देखो अगर मैं इसको आगे लेके आऊंगा तो साइन चेंज नहीं होगा, वो होता है जब लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड लेके जाएंगे या राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड लेके जाएंगे तब हमारे साइन चेंज होते हैं। लेकिन अगर एक नंबर को मैं पीछे से आगे लिखूं उसी टर्म में, उसी polynomial में, तो उसका साइन चेंज नहीं होगा। एक्स किस में था, माइनस, तो यहाँ भी माइनस होगा, और वन कैसा था, प्लस का, तो प्लस का होगा। हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या था इसी में कि हम इसकी सबसे हाईएस्ट पावर ले लेंगे। क्या ले लेंगे, इसकी सबसे हाईएस्ट पावर ले लेंगे। हाईएस्ट पावर कितनी है, एक्स की पावर फोर। हमारे डिवीजर की हाईएस्ट पावर कितनी है, एक्स स्क्वायर। हमने पढ़ा था जब बेस सेम हो डिवाइड में तो ऊपर वाली पावर से नीचे वाली पावर माइनस होगी, तो एक्स की पावर फोर माइनस टू हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो किस पे चलाएंगे हम अभी, एक्स स्क्वायर से। फिर नेक्स्ट स्टेप क्या था कि इसको मैं जितने भी डिवीजर में नंबर उन सबसे मल्टीप्लाई करके लाइक टर्म के नीचे लिखूंगा। तो एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो एक्स की पावर फोर। अब एक्स स्क्वायर की एक्स माइनस एक्स के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो बेस सेम है। अब देखो मल्टीप्लाई देख लो, minus x multiply x square, plus minus की मल्टीप्लाई माइनस एक्स की पावर दो और एक्स की पावर एक, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, तो कितना हो गया, एक्स की पावर थ्री। अब देखो क्या यहाँ पे कोई एक्स की पावर थ्री है, नहीं, तो हम उसको क्या लिखेंगे, प्लस में लिखेंगे एक्स की पावर माइनस है तो क्या लिखेंगे, माइनस एक्स की पावर थ्री।
नेक्स्ट क्या है कि मैं एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करूंगा, वन से। वन से किया तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर। अब मैंने ये अलग क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे तो कोई लाइक टर्म थी ही नहीं, एक्स की पावर थ्री वाली तो टर्म कोई थी नहीं, तो हमें इसे एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा। अब हम क्या करेंगे जी, अब हम क्या करेंगे, साइन चेंज, ये माइनस ये माइनस ये प्लस, तो एक्स स्क्वायर एक्स की पावर फोर प्लस का है माइनस का है कैंसिल। दूसरा, अब सबसे बड़ी टर्म क्या है, x square four x five या एक्स की पावर थ्री, एक्स की पावर थ्री, तो इसको यहां से उठाए कहाँ लिखेंगे, अब पहले आगे लिखेंगे, ठीक है। अब माइनस के थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के एक्स स्क्वायर, मैंने क्या कहा था आपको, ये कभी भी ऐड सब्ट्रैक्ट नहीं होते, नहीं कोफिशिएंट ऐड सब्ट्रैक्ट होते हैं, तो इसका माइनस थ्री, इसका minus one, minus three minus one minus के फोर, और एक्स स्क्वायर तो एज इट इज रहेगा जी। फिर क्या लिखूंगा मैं, फिर यहाँ पे लिखूंगा क्या है हमारा नेक्स्ट, इस पे इससे तो मैं कुछ किया ही नहीं फोर एक्स और फाइव के साथ तो ठीक है। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया। हमारा नेक्स्ट स्टेप भी ऐसे ही आएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे कि जो इसकी हाईएस्ट पावर है, इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, एक्स की पावर थ्री, और वहाँ हाईएस्ट पावर कितनी है, एक्स स्क्वायर, तो बेस से एक दो पावर कम हो कितना आ गया एक्स, तो प्लस का क्या आ गया जी, एक्स आ गया। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि मैं इसकी मल्टीप्लाई इन तीनों के साथ करूंगा, तो इसके साथ करूंगा तो एक्स की पावर थ्री, इसके साथ करूंगा प्लस माइनस की मल्टीप्लीकेशन माइनस एक्स स्क्वायर, इसके साथ करूंगा तो प्लस का प्लस का एक्स, ठीक है। अब देखो फिर क्या करेंगे, साइन चेंज, ये माइनस ये प्लस ये माइनस, कट गया, माइनस के फोर प्लस के ती प्लस का वन, तो माइनस के थ्री एक्स स्क्वायर, माइ प्लस के फोर माइनस का वन प्लस के थ्री एक्स और प्लस का फाइव एज इट इज। अब देखिए अब क्या करेंगे, इसकी फिर सबसे हाईएस्ट पावर और इसकी भी सबसे हाईएस्ट पावर कितनी है, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है, और वहां कितनी है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, तो कितना आया हमारा माइनस का थ्री, माइनस का थ्री ये है ऊपर, तो माइनस के थ्री की मल्टीप्लीकेशन एक्स स्क्वायर के साथ की तो कितना आया minus three x square, minus minus से प्लस से थ्री एक्स, माइनस प्लस से माइनस थ्री। अब कर ली साइन चेंज करेंगे तो ये प्लस ये माइनस ये प्लस, ये भी कट गया क्योंकि साइन चेंज सेम है, और ये भी कट गया, क्या बचा हमारा फाइव फोर थ्री एट। अब हमें पूछा क्या था, पूछा था कि बताइए कि क्यूसेंट और रिमाइंडर, तो हमारा क्यूसेंट कितना है वो क्या x square plus x minus three, और रिमाइंडर कितना आ गया एट। बस बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल टॉपिक है कि हमें क्या बताना था, हमें गिवन था, फिर वही सेम प्रोसेस की सबसे बड़ी पावर फिर छोटी फिर छोटी फिर छोटी, ऐसे ही डिवीजर में लिखेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसकी सबसे हाईएस्ट पावर इसकी सबसे हाईएस्ट पावर से डिवाइड करके चेक करेंगे कितने पे चलाना होगा, उसको यहाँ लिखेंगे, सबसे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर प्रोसेस को सेम सेम सेम, और लास्ट तब तक करते रहेंगे जब तक डिग्री रिमाइंडर की डिग्री इससे कम ना आ जाए या जीरो ना आ जाए।
ठीक है, तो ये हमारे दो क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। अब इस दो पार्ट कंप्लीट हो गए इसके, और इसका थर्ड पार्ट क्या है वो देख लेते हैं अभी हम। सेम है जी, बिल्कुल सेम एज इट इज है। हमें फिर वही सेम प्रोसेस लगाना होगा, बस थोड़ा सा जो क्वेश्चन है उसका लेवल थोड़ा अच्छा कर देते हैं, वैसे कुछ नया नहीं होगा। देखते हैं क्या है, x की power four minus five x plus six और यहाँ कितना है टू माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखिए सबसे पहला क्या करेंगे हम, क्या करेंगे हम, क्या करूँगा मैं, क्या करेंगे जी, ये करेंगे कि इसको ऐसे लिखेंगे x की power four minus five x plus six. Degree कम होती जा रही है, पावर कम होती जा रही है, तो एज इट इज लिख दिया। फिर हम क्या लिखेंगे कि जी एक्स जो डिवीजर होगा उसकी भी सबसे बड़ी पावर वो आगे लिखेंगे, और बड़ी पावर क्या है एक्स स्क्वायर। अब उसका साइन क्या था माइनस, तो यहाँ भी कितना रहेगा माइनस, और टू कितने हैं प्लस में। फिर नेक्स्ट प्रोसेस क्या था हमारा कि इसकी सबसे हाईएस्ट पावर और उसकी सबसे highest power minus x square. अब देखो अब मैं दो चीज़ें हैं, मैं माइनस थ्री बाई फोर लिखूं या माइनस थ्री बाई फोर लिखूं या थ्री बाई माइनस फोर लिखूं, तीनों बातें सेम है। मतलब कि अगर क्यूसेंट डी उसमें न्यूमरेटर में या डिनोमिनेटर में या उसके आगे अगर कहीं भी माइनस है तो सेम बात है। मतलब कि ये माइनस कहाँ लिख सकता हूँ मैं, माइनस लिख सकता हूँ आगे, और दो से पावर कितनी कम हो जाएगी दो, मतलब चार से दो गया कितना आया एक्स स्क्वायर। तो सबसे पहली जो डिवीजर क्यूसेंट की टर्म है वो कितनी है माइनस एक्स स्क्वायर। फिर नेक्स्ट स्टेप इसकी मल्टीप्लाई किससे करूंगा, इससे माइनस माइनस प्लस और x square x square x की पावर फोर, प्लस के टू के साथ करूंगा तो प्लस माइनस की माइनस एक्स स्क्वायर की माइनस के टू एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब सेकंड स्टेप क्या होगा जी, हमारे साइन चेंज करते हैं, इसका साइन चेंज कर दिया, इसका भी साइन चेंज कर दिया, ये तो कैंसिल। अब सबसे पहले जो बड़ी पावर उसको आगे फिर सब पीछे, तो बड़ी पावर कितनी है टू एक्स स्क्वायर, फिर क्या होगा minus five x plus six. फिर सेम स्टेप, सेम स्टेप क्या कि जो ये नीचे आया है इसकी सबसे बड़ी पावर कितनी है टू एक्स स्क्वायर, और वहाँ कितनी है minus x square. X square तो x square cancel, minus two आ गया, क्योंकि मैंने, मैंने अभी बताया था आपको कि नीचे हो पीछे हो कहीं भी हो तो वो माइनस आगे हो जाएगा, तो कितना आ गया माइनस टू। अब फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि मैं इस माइनस टू की मल्टीप्लाई इन दोनों के साथ करूंगा, तो माइनस माइनस से प्लस और एक्स स्क्वायर प्लस माइनस की मल्टीप्लीकेशन माइनस के फोर। अब साइन चेंज, ये माइनस ये प्लस, ये कट गया। अब क्या आएगा पहले माइनस फाइव एक्स और छः और चार कितने हो जाएंगे प्लस के दस। अब मैं आगे डिवाइड क्यों नहीं कर रहा, आगे डिवाइड मैं इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि हमारा जो रिमाइंडर आया है उसकी डिग्री डिवीजर से कम है। जब डिग्री कम है तो बात खत्म होगी, बात खत्म होगी तो हम क्या लिख देंगे क्यूसेंट। क्यूसेंट कितना है minus x square minus two और डिवीजर कितना, रिमाइंडर कितना है माइनस फाइव एक्स plus ten. और ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट वीडियो में कितने पार्ट हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के भी तीन ही पार्ट हैं, उसको हम सेकंड वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ठीक है एक एक क्वेश्चन के लिए अच्छा रहेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर से ज़रूर लाइक शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।